Hello friends, welcome back to another video. आज मैं आपको Fiber mesh के बारे में बताने जा रहा हूँ। किस टाइप का मैश आपको यूज करना है Water Proofing में, किस टाइप का होता है, उसकी क्या लेंथ होती है, क्या विड्थ होती है, कितने रुपए का आता है, ये सारी डिटेल में आज मैं आपको बताऊँगा। देखिए, ये हमारे भैया हैं जो कि अभी रिसेंटली बाज़ार से ये मैश का बिंडल लेके आए हुए हैं। देखिए, इसकी लेंथ रहती है 50 मीटर और इसका जो विड्थ रहता है रहता है एक मीटर, करीबन आपका 40 इंची के आसपास, 39.37 इंची का। और इस टाइप का ये आपका मैश आता है, इसे हम ग्लास फाइबर बोलते हैं। इसका यूज हम करते हैं यूआरपी के साथ में, जहाँ भी आप Water Proofing यूज करते हैं, कोई भी केमिकल हो आपका, एशियन का, फास्ट फ्लेक्स का, पीडी लाइट का, यूआरपी का, आपका कोई भी X Y Z, Dr Fixit, कोई भी ब्रांड, कोई भी कैटेगरी हो, तो इस टाइप का आपका मैश होता है जिसको आप यूज करते हैं Water Proofing के लिए। ठीक है, अब इसमें करते क्या है हम लोग, आपने देखा होगा जैसे कि आपने पीछे वाले भैया देखिए, वो आपको मैश पे सेकेंड कोट यूआरपी करते हुए दिख रहे हैं। जैसा कि अभी मैं रिसेंटली आपको बगल में ले जाके बता दूंगा। सबसे पहले आपको बताता हूँ इसका क्या प्राइस रहता है। देखिए, आपका इस टाइप का 50 मीटर का जो भी बिंडल आता है, 1 मीटर चौड़ा 50 मीटर लंबा, ये करीबन एक हज़ार रुपये के आसपास आता है। एक हज़ार पचास रुपये का Fiber mesh आता है। इसमें आपका 50 मीटर लेंथ का आपका ये रोल रहता है। इसको आप अप्लाई कर सकते हैं अपने एरिया के हिसाब से, आप इसे ऑर्डर कर सकते हैं। सपोज करिए आपका 50 मीटर बाई 10 मीटर का एरिया है, तो करीबन आपका कितना हो गया, पचास इंटू दस पाँच सौ। तो 500 आपको मालूम है कि एक रोल आपका 50 मीटर का आ रहा है, 50 स्क्वायर मीटर का आ रहा है, तो 500 स्क्वायर मीटर में आपके ऐसे 10 रोल लगेंगे, यानी आपका करीबन 10 रोल लगेंगे। एक रोल आपका 1000 का है तो 10 रोल आपके हो गए, दस हज़ार रुपये का आपका मैश मैश वर्क हो जाएगा। तो इस टाइप से हमें रेट एनालिसिस करते हैं आपका Water Proofing का। तो देखिए किस टाइप का ये रोल रहता है, कैसे हम यूज करते हैं, आज मैं आपको साइट पर लाइव ले जाके बताता हूँ। देखिए, ये आपका रोल है, इस टाइप से आपको ज़मीन पे बिछाना है और कट करना है। जहाँ भी आपका सिकुड़न आ रही है या आपका अनइवन सरफेस है, जहाँ भी आपका फ्लैट सरफेस नहीं है, तो वहाँ पे आप कट लगा सकते हैं ब्लेड से, जिससे आपका मैश निकले ना पूरा की पूरा। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपका मैश निकलने के चांस रहते हैं। देखिए, जैसे कि हमने इससे पहले जो मैश यूज किया हुआ, वहाँ देखिए आपको बिल्कुल भी ऐसा कुछ नहीं दिखेगा। इस टाइप से आपको fibre mesh second coat URP के लिए तैयार करना है।
और ये देखिए आपका सेकंड कोट अप्लाई कर रहे हैं और ये कटर से यूज भी कर रहे हैं। देखिए जहाँ पे आपका सपोज करिए अनइवन हो रहा है, जाली ऊपर नीचे हो रही है, वहाँ कट लगा के यूज भी करते हैं। तो इस टाइप से।